इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फेसबुक में सेटिंग्स के अंदर एक ऑप्शन होता है navigation bar. तो बेसिकली ये होता क्या है, इसकी सेटिंग्स हम कैसे करें, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। तो सबसे पहले आप फेसबुक में चले जाएं और मैं आपको बता दूं navigation bar क्या होता है। ये जो हिस्सा है आपका, ये आपको प्रोफाइल, नोटिफिकेशन, ये आइकन, वॉच, ये सब दिख रहा है। ये हिस्से को हम बोलते हैं navigation bar, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर इस पर क्लिक करते हैं, प्रोफाइल पे, सेटिंग्स पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पर हमें मिल जाता है navigation bar. तो Customise navigation bar, तो navigation bar में हमने क्या क्या रखा है, गेमिंग रखा है, फीड रखा है और वॉच रखा है। तो मैं गेमिंग हटा देता हूँ, मुझे गेमिंग नहीं चाहिए, तो ऑटो कर देते हैं इसे एंड फीड रहने देते हैं, फीड और वॉच। इसके बदला हम यहाँ पर लगा देते हैं फ्रेंड रिक्वेस्ट पिन, ठीक है, ये मैंने लगा दिया। आप चाहें तो और भी कुछ भी लगा सकते हैं और अगर इन्हें हटाना है तो आप हाइड कर सकते हैं। तो ये आप जैसे ही कर लेते हैं, इसके बाद बैक जाएं। अब यहाँ पर Manage notification dots आता है। तो अगर वॉच सेक्शन में कोई न्यू वीडियोस अपलोड हुई है तो इस तरीके से वहाँ पर आइकॉन के ऊपर डॉट बन के आएगा। आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं नहीं चाहते तो। एंड गेमिंग में भी आपको यहाँ पर डॉट बन के आएगा अगर कुछ नया आया है तो। फीड्स में भी ऐसा ही आएगा, कोई किसी न्यू फ़ोटो अपलोड किया, न्यू फ़ोटो अपलोड किसी ने किया तो यहाँ पर आपको डॉट बन के आएगा। एंड मेन्यू में भी कुछ नई नोटिफिकेशंस आई हैं, कुछ नया अपडेट आया तो आपको इस तरीके से आएगा। तो बस आपको इतना करना है एंड एक बार फेसबुक के ब, को बंद करके चालू करना है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका जो navigation bar है वो चेंज हो जाएगा जो आपने सेटिंग्स की होगी। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।